अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ ballarkikadi। Karnataka में दिसंबर से लेकर फरवरी तक बल्लर का सीज़न रहता है और इससे रिलेटेड बहुत सारे मज़ेदार डिशेस बनते हैं। तो मैंने इसकी सिंपल सी कढ़ी बनाई है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती है। और साइड डिश के लिए मैंने मटन कोफ्ते बनाए थे जो लास्ट वीडियो में मैंने अपलोड किया है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूँगी, आप इसे देख सकते हैं। चलिए बिस्मिल्लाह कहते हुए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है हाफ़ के जी बल्लर के दाने। बल्लर की फली को छील कर इन दानों को अलग से ले लिया है मैंने, इसे अच्छे से हमने साफ़ कर लिया है। और मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ी सी प्याज को चॉप कर कर ले लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, डेढ़ चाय की चम्मच मैंने यहाँ पर लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है, इमली एक नींबू इसके साइज़ की लिया हुआ है, थोड़ा सा नारियल और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। सभी मसालों को अच्छे से पीस लेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है कुकर, इसी के अंदर शामिल करेंगे एक गिलास जितना पानी। और पानी जैसे ही पकने लग जाता है इसके अंदर शामिल करेंगे अच्छे से धोकर हमने जो बल्लर के दाने हैं उसको धोकर इसके अंदर शामिल किया है। और नमक हस्ब ज़ायका शामिल करेंगे और लहसुन का पेस्ट इसके अंदर शामिल करेंगे। और पाउडर मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है एक चाय की चम्मच ज़ीरा मेथी का पाउडर, आधा चाय की चम्मच हल्दी, डेढ़ चाय की चम्मच लाल मिर्च पाउडर और सभी चीज़ों को इसके अंदर शामिल करेंगे। और यहाँ पर मैंने प्याज को और हरा धनिया को अच्छे से पीस कर ले लिया है, इसे इसके अंदर शामिल करेंगे, अच्छे से एक मिक्स दे देंगे। और जब तक ये पकने लगता है तब तक हम दूसरे मसाले पीस लेते हैं। हमारा जो नारियल है उसे पीस लेंगे और टमाटर को पीस लेंगे। यहाँ पर ये अच्छे से पक रहा है, इसी के अंदर शामिल करेंगे टमाटर और नारियल को जिससे मैंने अच्छे से पीस लिया था। मिक्सी के जार में थोड़ा मसाला लगाया था इसलिए मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाला है और इसे भी इसके अंदर शामिल करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स दे देंगे। ये देखिए सालन इस वक्त इस तरीके से लग रहा है। कुकर की लिड को ढकेंगे और कम से कम इसे सात से आठ विजल्स देकर अच्छे से गला लेंगे। ये दस मिनट के बाद आपको बता रही हूँ बल्लर हमारे अच्छे से गल चुके हैं। ये देखिए बेहतरीन तरीके से गले हुए हैं। अब इसके अंदर इमली का खट्टा डालना बाकी है। यहाँ पर मैंने इमली का खट्टा लिया हुआ है और इसके अंदर शामिल कर रही हूँ एक टीस्पून जितना चावल का आटा। हमेशा लोग मुझसे पूछते हैं कि चावल का आटा आप क्यों डालते हैं। चावल का आटा मैं बाइंडिंग के लिए डालती हूँ। सालन में एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाती है और सालन अच्छे से मज़ेदार भी हो जाता है, इसलिए मैं इसको शामिल करती हूँ। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर लिया है एक पतीला और इसी के अंदर शामिल करेंगे तीन टीस्पून जितना तेल और राई पाव चम्मच मैंने डाला है। और राई जैसे तिरकने लगता है इसके अंदर शामिल करेंगे करियापाक। करियापाक को थोड़ा सा ब्राउन होने तक हमें अच्छे से भूनना होगा। और यहाँ पर करियापाक अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अभी हम इसके अंदर शामिल करेंगे हमारी कढ़ी, ballarkikadi।
और इसके अंदर शामिल कर रही हूँ खट्टा और चावल का आटा जो मैंने मिक्स कर कर रखा था वो इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। और अभी कड़ी को दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। तो ये थी ballarkikadi की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी बनती है, वाइट राइस के साथ बहुत ही अच्छी जाती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो इसे लाइक कर दें और अपने दोस्त अहबाब के साथ ज़रूर शेयर कर दें। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मुझे आगे बढ़ने में मदद करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।